आपने कभी न कभी तो यह अवश्य सुना अथवा सोचा होगा कि जिस नर्क में जाने का जिक्र लोग अक्सर किया करते हैं वो असल में होता कहाँ पर है। कहीं हमारी इसी विशाल धरती के भूगर्भ के नीचे तो वो नर्क नहीं है। अब प्रश्न यह उठता है कि क्या किसी ने कभी धरती के नीचे गड्ढा करके देखने की चेष्टा की कि आखिर इसके नीचे क्या है, नर्क है अथवा नहीं। आज हम आपको बताएंगे पृथ्वी पर खोदे गए कुछ अत्यंत ही गहरे तथा भयानक गड्ढों के संबंध में, जिसके बारे में ये कहा जाता है कि यदि नर्क होगा तो यहीं होगा। आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि दुनिया में ऐसे भी खतरनाक तथा गहरे गड्ढे हैं जिनकी गहराई का आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते हैं। ये गड्ढे कुछ तो प्राकृतिक तरीकों से बने हुए हैं और कुछ इंसानों के द्वारा बनाए गए हैं, किंतु ये इतने भयानक है कि देखने वालों की रूह तक कांप उठती है। यदि हम पृथ्वी के ऊपर बने आज तक के सबसे गहरे गड्ढे की बात करें तो रूस का Kola suprdig का नाम आता है, जो समुद्र के सबसे निचले हिस्से से भी अधिक गहरा है। ये लगभग 12 किलोमीटर की गहराई तक वैज्ञानिकों के द्वारा खोदा गया है। इसके पश्चात नाम आता है प्रशांत महासागर में स्थित Mariana trench, जो धरती से लगभग 11 किलोमीटर नीचे खोदा गया है। Mariana trench इंसानों के द्वारा खोदा गया गड्ढा है, जिसकी खुदाई तक रोक दी गई जब नीचे 180 डिग्री तापमान होने के सबूत प्राप्त हुए एवं अंदाज़ा लगाया गया कि नीचे नर्क भी हो सकता है, तो वहां की खुदाई बंद कर दी गई। Mariana trench तथा Kola suprdig की खुदाई के दौरान वैज्ञानिकों ने सुने थे नर्क से आने वाली आवाज़ें। जी हाँ दोस्तों, उस जगह खुदाई के दौरान वैज्ञानिकों को ज़मीन के भीतर से कुछ ऐसी चीखें सुनाई दी से सुनने के पश्चात खुदाई को रोक दी गई। खुदाई के दौरान उपस्थित लोगों का मानना है कि खुदाई के वक्त ऐसा प्रतीत हो रहा था मानो यदि एक बार और खुदाई की गई तो सीधे नर्क में पहुंच जाएंगे। इसके पश्चात इस प्रोजेक्ट को रातों रात रोकना पड़ा। माना जाता है कि इसके अतिरिक्त वहां से और भी अधिक रहस्यमयी बातों का पता चला था, जिसे आज तक दुनिया के सामने उजागर ही नहीं किया गया।